नमस्कार दोस्तो, मैं हूं pksahu। मेरे coaching centre aim pksahu cg में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तो, हमने test series शुरू कर चुके हैं। cgpsc GK test series का ये चौथा राउंड है और धीरे धीरे हम इसी प्रकार से जीके कर तो करते रहेंगे, साथ में हम सीजी के साथ साथ इंडिया के भी करना चाहेंगे। हम ये सोच रहे हैं कि सीजी के साथ साथ एक वीडियो लगातार, एक वीडियो सीजी का डले और एक वीडियो जो है इंडिया का डले। जहाँ पर trick की संभावना होगा, trick के समझाने का, वहाँ trick से समझाने का प्रयास करेंगे ताकि आपको जल्दी से जल्दी याद हो जाए। क्योंकि दोस्तों अभी देखेंगे कि कुछ ऐसी होती है जहाँ सन होता है, कुछ शासक होती है, यहाँ पर हमको थोड़ा सा समझने में समझ जाते हैं लेकिन थोड़ा सा याद रखने में परेशानी होती है। तो जहाँ पर trick की आवश्यकता होगा हम वहाँ पर trick से बताने का प्रयास जरूर करेंगे। छोटी मोटी trick हम आपके पास लाने का प्रयास करेंगे ताकि आपको याद रहे। जहाँ पर एक्सप्लेन की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर एक्सप्लेन करने की जो भी ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर एक्सप्लेन भी करेंगे, और जहाँ पर जिसकी आवश्यकता पड़ेगी वहाँ पर हम करने का प्रयास करेंगे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं aadivasi vidroh हुआ था 1700 से 1900 के बीच, 1700 या बोल सकते हो 1800 से 1900 के बीच जो aadivasi vidroh हुआ था, कम से कम 8 से 9 विद्रोह, उसका हम थोड़ा सा trick लेकर के साथ में trick बताएंगे और साथ में आंसर क्वेश्चन भी लगाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, अच्छा लगता है तो लाइक करें, कमेंट करें एवं शेयर करना ना भूलें। जो cgpsc के प्री का पहले बार दिला रहे होंगे या मेहनत कर रहे होंगे घर बैठे बैठे, ये बहुत ही अच्छी सुविधा है कि आपके घर तक पहुंचेगा ये वीडियो। ठीक है, आप केवल सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है बिल्कुल उसको दबा दीजिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। aadivasi vidroh है ये दोस्तों। aadivasi vidroh में जो मेन है उसमें हम देखेंगे विद्रोह और नेतृत्वकर्ता। ये बहुत बार पूछे जा चुके हैं दोस्तों। सन के साथ साथ विद्रोह भी पूछते हैं, विद्रोह के साथ नेतृत्वकर्ता को भी पूछते हैं। अब उठा कर देख सकते हैं पिछले जितने भी एग्जाम हुए, cgvyapam हो चाहे cgpsc हो, यहाँ से एक क्वेश्चन 100% आने की संभावना रहती है। तो इसको हम trick से समझाने का प्रयास करेंगे। चलिए हम समझते हैं। पहले सबसे पहले दोस्तों 1774 में halba vidroh हुआ था। इसका नेतृत्व करता था अजमेर सिंह। इसको आप याद कैसे करेंगे, देखो 1774, इसको हम क्या पढ़ेंगे आप समझ सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे देखो, ये देखो आपको क्या दिखाई दे रहा है, 1 7 7, क्या दिख रहा है, इसको इस प्रकार से इमेजिन कीजिए, 1 7 7, ठीक है, 1 7 7। यदि हम हल निकालते हैं, यदि हम 1 7 7 हल निकालते हैं तो अजर अमर हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, यदि हम एक साथ हल निकालते हैं तो क्या हो जाएंगे, अजर अमर हो जाएंगे। इस प्रकार से 1774 में हल से हलवा हो जाएगा, अजर अमर से हो जाएगा अजमेर सिंह। ठीक है, अब देखिए दोस्तों दूसरा नंबर है आपका 1825। अब 1825 में आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखो परलकोट विद्रोह हुआ था और इसका नेतृत्व करता था गेंद सिंह। ठीक है, तो 1825 को आप परलकोट और गेंद सिंह कैसे याद रखेंगे? इमेजिन कीजिए कि पहले हम जब खेल खेलते थे, गेंद कितने रुपये में मिलता था, 18 और 25 रुपये में मिल जाता था। ठीक है, तो आप जो है 18 से 25 रुपये में हम गेंद खरीदते थे और गेंद को जब मारते हैं तो पलट के हमारे पास आता है, जब किसी से टकराता है तो पलट के हमारे पास आता है। मतलब 1825 में गेंद सिंह नेतृत्व करता हो जाएगा और विद्रोह क्या हो जाएगा, परलकोट, मतलब पलट के हमारे पास आता है। इसको कैसे याद रखेंगे, परलकोट। ठीक है, उसी प्रकार से आप देख सकते हो 1842 में तारापुर में विद्रोह हुआ था और दलगंजन सिंह। ठीक है, tarapur vidroh हुआ था और इसका नेतृत्वकर्ता कौन था, दलगंजन सिंह। तो यहाँ पर पहले सन को छोड़ दीजिए, यहाँ पर हम समझाने का प्रयास करते हैं। दल, दल मतलब क्या होता है, समूह, और तारा, तारा भी समूह में ही होता है, अकेला नहीं होता। अब इसे इमेजिन कीजिए कि तारा बहुत सारे हैं और दल में रहता है, है ना। अब यहाँ पर देखिए 42, अब 42 में 1842, 1800 आपको याद रहेगा, 42 में आप 42 को निकालिए और इसमें 42 है उसको लिखिए बयान दे रहा है, क्या रहा है, बयान दे रहा है। कहाँ दे रहा है, दल में। सभी तारा समूह मतलब समूह के सामने दल में बयान दे रहा है। मतलब 1842 में तारापुर और दलगंजन, मतलब तारापुर और दलगंजन से आपको बिल्कुल याद रहेगी कि 42 से बयान दे रहा है। ठीक है, अब इसको दोस्तों ये भी 1842 में हुआ है, ये 1842 से 1863 माना जाता है इसको। तो मेरिया हिड़मा मांझी है, तो बिल्कुल आपको मेरिया से हिड़मा मांझी याद रहेगा। अब देखते हैं हम 1856 का। अब इमेजिन कीजिए इसको कि आप जो है 18 से कितने वर्ष के हो गए हैं, 56 वर्ष के हो गए। 56 वर्ष में दोस्तों आप जो है राम नाम जपना चाहते हैं, राम के भजन करना चाहते हैं। ठीक है, और राम के भजन कहाँ होगा दोस्तों, पहाड़ में होगा। मतलब लिंगागिरी एक पहाड़ है जहाँ राम का भजन हम 56 वर्ष की उम्र में कर सकते हैं। जैसे 56 वर्ष होता है हम भगवान के पूजा में लीन होना चाहते हैं। मैं केवल अमेजिंग कीजिए, याद करने के लिए। राम से देखो 1856 में राम से लिंगागिरी, मतलब राम का भजन हम कहाँ कर सकते हैं? लिंगागिरी पहाड़ में कर सकते हैं। तो 1856 से लिंगागिरी धुरवा राम, ठीक है। अब यहाँ पर देखो 1859, 1859 को आप कैसे याद करेंगे? 56 में हम कहाँ गए? राम का भजन करने गए, और 59 में कोई कोई बस बचेगा। 56 में आप सभी चले गए, लेकिन वहां जाने के लिए कोई कोई बचेगा। तो 1859 में koi vidroh और गुल, मतलब सब गुल हो गया, सब चले गए, कुछ कुछ बचा है तो कुछ गुल हो गया, कोई बचा है गुल, सब गुल हो गया, koi vidroh गुल हो गया। 1859, 56 में गए, 59 में कोई कोई बचा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तो, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं साथियों 1876। अब 1876 में आप क्या देखेंगे? अब देख सकते हैं 56 में पहाड़ गए राम का भजन करने के लिए, 59 में कोई कोई बचा। अब 76 में दोस्तों झारा झार चले गए, कोई भी एक भी नहीं बचा, झारा झार। और सब कहाँ कैसे झारा झार गए? सब मुंडा हो मुड़िया हो गया, मतलब सब अपने मोड़ मुड़ा लिए। 76 की उम्र में सब मोड़ मुड़ा लिए, क्योंकि सब के सब झारा झार चले गए। ऐसे याद रखना है कि झारा झार चले गए, सिरहा झाड़ा सिरहा, सिर को सब मुड़ा लिए 1876 में। क्यों? 1876 में लगभग सभी लोग स्वर्गवास हो जाते हैं। ऐसे इमेजिन करना है, अन्यथा ना लें इसको। तो झाड़ा 1876 की उम्र में, 1876 की उम्र में सब के सब चले गए, झारा झार चले गए। तो यहाँ पे सब मुंडा हो गए, मुड़िया हो गए, ठीक है। अब देखते हो 1910 में, 1910 में आप देख सकते हैं क्या लिखा है, भूमकाल गुंडाधूर। भूम से भूमि है ना, गुंडाधूर से धूल, गुंडाधूर से धूल, मतलब सब चले गए, झारा झार सब मुड़िया हो गए, मुंडा हो गए, तो सब के सब धूल में मिल गए, भूमि में मिल गए। 1910 में सब भूमि में मिल गए। 76 के बाद 1910, 1910 में भूमकाल मतलब गुंडाधूर सब भूमि में मिल गए। अब क्या हो गए? धूल बन गए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप याद रखेंगे, 2 से 3 बार इस वीडियो को देखते हैं या एक ही बार देखते हैं तो भी बहुत काफ़ी है। चलिए हम आंसर क्वेश्चन लगाने का प्रयास करते हैं। अब देख सकते हैं आंसर क्वेश्चन जब लगाएंगे तो आपको ऐसे ही याद हो जाएगा ये, ठीक है। चलिए आंसर क्वेश्चन लगाते हैं। पहला, bhumkaal vidroh के नेता कौन थे, मतलब नेतृत्वकर्ता कौन थे, ठीक है। भूमकाल, भूमकाल से क्या थे? गुंडा धूल, भूमि में मिल गए तो क्या हो गया, वो धूल बन गए, तो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन, ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपके गुंडाधुर। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते विद्रोह कब हुआ था? हलवा। अब halba vidroh से क्या याद आ रहा है दोस्तों? 1 7 7, 1 7 7 हल निकालेंगे तो अजर अमर हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ 1774। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। lingagiri vidroh का नेतृत्वकर्ता कौन था? लिंगागिरी पहाड़ी में कौन जाता है? राम के भजन करने के लिए। कब जाता है? 1856 में जाता है। तो कौन जाता है? ध्रुवा राम। राम का जपन करने के लिए कौन जाता है? राम, ध्रुवा राम। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। देखो कैसे हमको फटाफट याद हो रहा है। ऐसे ही करते रहेंगे दोस्तों तो बिल्कुल आपका याद होता जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। 1876 में कौन सा विद्रोह? 1876 में क्या याद किए थे दोस्तों हमने? 1876 में कोई मतलब पूरे के पूरे चले गए, झारा झार चले गए, तो क्या हो गए थे? मुंडे हो गए थे, मुड़िया, है ना। कौन सा विद्रोह था? mudiya vidroh हुआ था। ठीक है, अब देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार से भी क्वेश्चन बनते हैं कि इनमें से कौन सा जो विकल्प है वो सही है, मतलब कौन सा जोड़ी सही है। यहाँ पर आप देख सकते हो 1774 में तारापुर, 177 हलवा है, बिल्कुल गलत है। 1825 गेंद खरीदते हैं तो पलट कुलाता है, तो ये भी गलत है। 1859 में, 1859 की उम्र में दोस्तों कोई कोई चला जाता है, मतलब ये हमारा सही ऑप्शन होगा। ठीक है दोस्तों, ये क्या होगा हमारा स नंबर। इनमें से कौन सा सही विद्रोह और नेतृत्वकर्ता के जो सही है उसको हमको देखना है। ठीक है, तारापुर दलगंजन, हलबा अजमेर सिंह, koi vidroh नागोल दोरला। ठीक है दोस्तों, इनमें से कौन सा सही है विद्रोह और नेतृत्वकर्ता में? तारापुर से दलगंजन है, सभी है ना, दलगंजन जो दल में प्राप्त करते हैं सही है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा सही आंसर है। ठीक है, ये हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, उसके बाद halba vidroh, तो हल निकालेंगे तो अजर अमर हो जाएगा, ये भी सही है। koi vidroh में कोई कोई बचता है, सब गुल हो जाते हैं। ठीक है, ये भी सही है दोस्तों। यहाँ पर ऑप्शन है ना वो थोड़ा सा गलत हो चुका है, इनमें से सभी रहेगा। ठीक है दोस्तों, इनमें से सभी रहेगा।
इनमें से सभी, ठीक है, मतलब इनमें से सभी सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, इनमें से कौन सा सही है। देखो यहाँ पे विद्रोह हो रहा है, इनमें से कौन सा सही है हमको देखना है। तारापुर कब हुआ था, इसको मिलाना है। हलबा कब हुआ था, halba vidroh कब हुआ था, इसको देखना है। koi vidroh कब हुआ था, इसको देखना है। lingagiri कब हुआ, ये देखना है। ठीक है दोस्तों, तो तारा इनमें से कौन सा सही है, विद्रोह और वर्षों को देखना है। तो तारापुर कब हुआ था, एक साथ साथ देखो हल निकालें, तारापुर दल, दल गंजन, तो 42 लिस, मतलब जो बयान दे रहा था वो दल में दे रहा था, तो दल में क्या होता, तारा भी एक दल में आ जाता है, तो क्या हो जाएगा, आ का क्या हो जाएगा बा, तो आ का ये बा, एक बा हो गया। हलबा, हलबा का आप देख सकते हो साथियों, एक मिनट साथियों थोड़ा सा, है ना। अब उसके बाद देख सकते हो हलबा, हलबा एक साथ साथ यदि आप जो है हल निकालते हो तो हो जाएगा halba vidroh का, ठीक है, ये halba vidroh का आ जाएगा। उसके बाद आ जाएगा koi vidroh। koi vidroh कब हुआ था, 1859 में कोई कोई बचता है, तो यहाँ देखो ए का बी, ठीक है, ब का ए, और koi vidroh मतलब डी, स का डी और द का सी, मतलब हमारा जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा सही है। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट देखते हैं 8वां नंबर का क्वेश्चन बोलता है इन विद्रोह को क्रम में लिखिए। सबसे पहले विद्रोह कौन सा हुआ था ये हमको देखना है। तो पहला है तारापुर, हलबा, koi vidroh और lingagiri. तो दोस्तों एक साथ मतलब 1774 में क्या हुआ था, हलबा हुआ था, तो बा देखते हैं, हाँ ये बा, ये वाला, ठीक है। अब तारापुर, तारापुर कब हुआ था, 1842 में, तो क्या हो जाएगा, आ हो जाएगा। koi vidroh और lingagiri, lingagiri कब जाता है, 1856 में, 56 की उम्र में जाता है, तो क्या हो जाएगा, द। koi vidroh स, मतलब ये कोई कोई बचता है 1859 में, तो ऑप्शन नंबर जो ब है वो हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं 9वां नंबर का क्वेश्चन, इनमें से कौन सा विद्रोह 1859 में हुआ था। सीधी सी बात है कि 1859 जो बताया गया है, है ना, कोई कोई ही जाता है, कोई कोई ही जाता है, नागुल कुल हो जाता है, तो क्या हो जाएगा, koi vidroh. अब उसके बाद देखते हैं इनमें से कौन सा सही है। 1774 में तारापुर, 1825 में हलवा या 1910 में koi vidroh. तो दोस्तों इनमें से कोई भी सही नहीं है, क्योंकि तारापुर का विद्रोह हुआ था 1842 में, halba vidroh था 1774 में और koi vidroh था 1859 में। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप चाहे तो इसी प्रकार से trick हम बनाने का प्रयास करें, जहां trick की आवश्यकता हो वहां देखें और आवश्यकता पड़े तो हम PDF भी आपको प्रोवाइड कराने का प्रयास करेंगे। ठीक है दोस्तों, आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करना ना भूलें दोस्तों। आज के लिए इतना ही, thank you.